And after only 52 seconds, Mumtaz Khan slid in to apply the vital touch.
आज बेटियां तमाम बाधाओं को लांघ कर न सिर्फ अपना बल्कि शहर, प्रदेश और देश का नाम रोशन कर रही हैं। ऐसा ही एक नाम है भारतीय महिला hockey टीम की सदस्य mumtaz khan का, जिसने कदम दर कदम चुनौतियों का सामना कर अपना अलग मुकाम हासिल किया। मुमताज ने जिन हालात में ये सफर तय किया वो काबिल तारीफ है। बहुत ही साधारण परिवार से ताल्लुक रखने वाली मुमताज के पिता हफीज खान रिक्शा चलाते थे और मां कैसर जहां कैंट के तोपखाने इलाके में सब्जी का ठेला लगाती हैं।
तस्वीरों में जो आप सब्जी का ठेला देख रहे हैं, ये मुमताज़ के माता-पिता का है। इसी सब्जी के ठेले से मुमताज़ के माता-पिता अपना परिवार चलाते हैं और इसी ठेले के बल बूते आज मुमताज़ Indian hockey team की प्लेयर है। माँ-बाप ने बहुत मेहनत की है अपनी लड़की को आगे बढ़ाने के लिए। आप देख सकते हैं मुमताज़ के जो मामू हैं वो हमारे साथ हैं। कितनी मेहनत लगी
बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी मुमताज़ को और परिवार ने बहुत सहयोग किया मुमताज़ का। जैसे कि पहले तो छुपे चोरी अपना खेलती थी, मालूम नहीं था। जब मालूम पड़ा तो इनके फादर ले करके जाते थे के डी सिंह स्टेडियम प्रैक्टिस कराने। काफ़ी मेहनत करा इनकी माँ ने भी। काफ़ी इसी ठेले से पूरा परिवार चल रहा है और इसी ठेले से सब कुछ है।
इसी ठेले से पूरा परिवार चल। अब कितनी खुशी होती है इंडियन टीम में खेल।
अब तो सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है हम लोगों का कि हमारी भांजी जो है खेल रही है बढ़िया देश के लिए, बहुत अच्छा खेल रही है।
अच्छा, जब छोटी थी मुमताज़ खेलती खेलती थी तो आप लोग ने कभी मना वना तो नहीं किया?
नहीं, कभी मना नहीं किया, ऐसी स्कूल में खेला करती थी तो पहले हम लोग ने इतराज़ नहीं किया, लेकिन जब बाहर जाने का हुआ तब थोड़ा सा अजीब लगता था, तो हम लोग चाहते चाहते थे कि ना जाए लड़की, जाते पता नहीं कैसा क्या होगा। लेकिन काफ़ी लोगों ने समझाया कि नहीं जाने तो निकल जाएगी लड़की तो बहुत अच्छा हो जाएगा। फिर हम लोगों ने सोचा तो चलो भाई खेल खेल लेगी, खेलने दो।
अब मुमताज़ आती है तो यहाँ आती है?
हाँ, आती है, अभी भी आती है, ठेले पे बैठती है। जब आती छुट्टी उट्टी में आती है दो चार दिन के लिए तो अपना ठेले पे भी बैठती है आकर के। वो भी जो है इस चीज़ को नहीं भूलना चाह रही है कि क्या हम हैं और क्या थे, क्या, कैसे रहना चाहिए।
आप कब से जानते हैं?
अरे भांजी है, जानते हैं। जी, बहुत अच्छा, जो देश में नाम कमा रही, बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि एक ठेले पे, ठेले वाली की लड़की है, बहुत ही अच्छा काम कर रही है, बहुत हौसला है उसको काम करने का।
कैसा लगता है अब? माँ बाप ने बहुत मेहनत।
बहुत मेहनत करी है और बहुत मेहनत करी, बहुत अच्छा खेलती भी है, बहुत मेहनत भी कर रही है, बहुत अच्छा काम है।
देखिए मुमताज़ की बहन भी है छोटी यहाँ पर। कैसा लगता है मुमताज़ इंडियन टीम में खेल रही है?
अच्छा लगता है।
अच्छा लगता है?
जी।
तुम भी खेलना नहीं चाहती कोई गेम में?
खेलती हूँ मैं।
खेलती हो? क्या खेलती हो?
hockey खेलती हूँ।
हम Lucknow के कैंट स्थित तोपखाना बाजार पहुंचे, जहां एक कमरे के घर में पूरा परिवार रहता है और इतना ही नहीं बल्कि इस छोटे से घर में बाथरूम तक नहीं है। आज भी मुमताज का परिवार पुराने जमाने की तरह शौच के लिए बाहर जाता है और घर से कुछ दूर मुमताज की छोटी बहन सब्जी के ठेले पर सब्जी बेचती नजर आई।
Indian hockey team की प्लेयर मुमताज़ के घर पहुंचे हैं हम। आपको दिखा दें, देखिए ये मुमताज़ का घर है जो कि Indian hockey team में खेल रही हैं और एक कमरे का ये घर है और इसी घर में मुमताज़ का पूरा परिवार रहता है। बड़ी बात बता दें आपको तो इस घर में बाथरूम तक नहीं है। देख सकते हैं आप, बाहर से ऊपर टीन शेड है और इसी घर में उनका परिवार रहता है, अपनी ज़िंदगी गुजारता है। हालांकि मुमताज़ की छः बहनें हैं और सभी में से चार लोगों की शादी हो गई है, दो बहनें अभी हैं। पर एक बड़ी बात यह है कि जो लड़की Indian hockey team के लिए खेलती है वो आज उनका जो परिवार है वो इसी छोटे से घर में रहने को मजबूर है। तो हम आइए चलते हैं मुमताज़ के परिवार से बात करेंगे। हम घर में चलेंगे मुमताज़ के और उनके परिवार से बातचीत करेंगे।
मुमताज की मां कैसर जहां व रोजाना Lucknow के तोपखाना बाजार में सड़क के किनारे सब्जी का ठेला लगाती हैं। कड़कड़ाती ठंड हो या चिलचिलाती धूप या फिर जोरदार बारिश, कैसर जहां को यहाँ ठेला लगाना ही होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि मुमताज के अलावा भी उनकी पांच बेटियां हैं। इतने बड़े परिवार का पालन पोषण करना और रोजगार का कोई अन्य साधन न होने के चलते उन्हें ये करना पड़ता है।
आज हम मुमताज़ के परिवार के बीच हैं। मुमताज़ Indian hockey team की एक हिस्सा है जो इंडिया के लिए hockey खेलती है। मुमताज़ के पिताजी हमारे साथ हैं, मुमताज़ की माताजी हमारे साथ हैं, छोटा भाई है, बहन है, तमाम लोग हैं। हम मुमताज़ के परिवार वालों से बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर जिस तरह से मुमताज़ का परिवार पहले जी रहा था, अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था, ठीक उसी तरह आज भी मुमताज़ का परिवार अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है। पहले तो आपका नाम जानना चाहेंगे।
कैसर जहाँ।
कैसे जहाँ जी, ये जानना चाहेंगे कितनी मेहनत लगी लड़की को यहाँ पहुँचाने में?
मेहनत तो भैया पड़ती है और पड़ी है और करते चले आ रहे, शुरू से कर रहे, आज भी मेहनत कर रहे हैंगे।
कैसे बचपन में से पाला और कैसे लड़की मतलब ये hockey के गेम में आई?
यही स्कूल में पढ़ती थी, यहीं से अपना खेलती थी। स्कूल कोच यहाँ के थे अभिषेक सर, वही इनको hockey पकड़ाना सिखाइन था। यहाँ से खेलते खेलते फिर के डी सिंह चली गई, वहाँ खेली थी। फिर नीलम सिद्दीकी से मुलाकात हुई, उन्होंने उसको अपने उसमें रखा। सिलेक्शन यहाँ होने दो हॉस्टल में, यहाँ हम देखेंगे, शनिचर को जाएगी ये, इतवार, इस शनिचर को शाम को जाएगी, इतवार के शाम को वहाँ पहुँचेगी। तब मैंने उसको वहाँ भेजा।
कैसे मैनेज करती थी, क्योंकि सब्जी का ठेला लगाती थी, कोई भी गेम हो देखिए खर्चा बहुत होता है, तो कैसे मैनेज किया इन सब चीज़ों को?
भैया वो भी मेहनती बहुत थी, मेरे साथ सब्जी भी लगवाती थी, काम भी करवाती थी, स्कूल भी जाती थी, प्रैक्टिस भी करती थी, मेहनत वो भी करती थी और मार भी बहुत खाती थी। मतलब यहाँ से आ जाती थी तो भी सुबह मारते थे, पहले दुकान छोड़ के आती थी, फिर स्कूल आठ नौ आठ बजे का था स्कूल जाती थी, फिर के डी सिंह शाम को जाती थी चार तीन बजे।
कितने साल से खेल रही है hockey?
इसको हो गया आठ साल,
आठ साल से hockey.
आठ साल हो गया।
तो इन आठ सालों में कैसी ज़िंदगी रही आपकी? क्योंकि देखिए गेम कैसा भी हो बहुत पैसे लगते हैं किसी भी गेम में। अगर छोटा सा hockey के लिए जूता ही चाहिए या hockey चाहिए तो काफ़ी महंगी आती है सामान सब। तो कैसे आपने इन सब चीज़ों को मैनेज किया, कैसे उसको दिलाती थी सारा सामान?
यही दुकान ही से करते थे भैया, थोड़े पैसे रख, अलग भी रखते थे, उसको भी ज़रूरत पड़ती थी देते थे। पहली चीज़ तो मैं मना ही करती थी उसको, मेरे पास पैसे नहीं ना, मैं नहीं भेजूँगी तुमको। कहती थी मम्मी कुछ भी हो मैं खेलूँगी, एक बार खेलूँगी फिर नहीं खेलूँगी। फिर वैसे ऐसे करते करते निकल गई वो।
मतलब डांटा भी है लेकिन
मारा तो बहुत है मैंने उसको, आज मुझे अफसोस होता वो मेरी बेटी नहीं ना, वो मेरा बेटा है।
कैसा कैसा महसूस होता अब इंडिया टीम के लिए आपकी लड़की खेल रही है?
आज आज अब तो मेरा बहुत खुशी है भैया, मेरी खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं ना, बहुत खुश हूँ मैं।
योगी जी से भी मुलाकात हुई मुमताज़ की, मोदी जी से भी हुई, कभी किसी तरह की कोई मदद आज तक मिली किसी से?
नहीं भैया, मुझे तो अभी ये इस बारे में नहीं पता है। मोदी जी ने दिया था, उन्होंने दिया था, उनके साथ लंच भी हुआ था, उनके साथ हाथ हाथ भी मिलाइन था। योगी जी ने तो अभी कुछ भी नहीं दिया भैया।
अच्छा, बेटी indian hockey team में खेल ली है, कभी कोई मदद उसकी तरफ से अभी तक?
नहीं भैया, कोई मदद नहीं मिली अभी हमें।
कितने बच्चे हैं?
मेरी छः बेटियां हैं, एक बेटा है और मेरे भाई हैं, मेरे भाई की लड़की है। इतना परिवार, परिवार तो बड़ा है भैया, थोड़े में से थोड़ा करते हैं भाई, क्या करें।
तो मतलब सब्जी के ठेले से एक परिवार चला लेते हैं।
जी भैया, वही एक हमारा वही है, रोजी है रोटी वही है हमारी, दुकान है बस।
आज भी जो पुराने ज़माने में होता था कि घरों में टॉयलेट नहीं होते थे, आप भी जिस घर में रह रही हैं हमें पता है कि उसमें टॉयलेट नहीं है, तो कैसे सब मैंने
नहीं भैया, हम पहले भी बाहर जाते थे और आज भी बाहर ही चले जाते हैं। कहाँ जाएंगे और किसके घर जाएंगे, कोई नहीं जाने देगा हमको। सरकारी में जाते हैं और बाहरी लैट्रिन बाथरूम सब वहीं।
मुमताज़ अभी कहाँ है, बात बात हो रही है आपकी?
हाँ बात होती, मुमताज़ से बात होती भैया।
अब तो नहीं मना करती खेलने के लिए?
नहीं भैया, अब मैं क्यों मना करूँगी, वो मेरा बेटा है, बेटी नहीं ना, मैं उसको बेटे के दर्जा देती हूँ। मेरे दो बेटे, एक मुमताज़ एक अरमान।
अच्छा, मतलब छह बेटियों में जो एक है वो मुमताज़ बेटा है आपका।
बेटा है वो मेरे लिए।
काफ़ी मेहनत की लेकिन
बहुत मेहनत किया मेरी बेटी ने।
तो मुमताज़ अब मना नहीं करती क्या कभी सब्जी का ठेला वेला लगाने के लिए?
नहीं भैया, बोलती है कि नहीं मम्मी मत लगाओ ठेला। अब भैया मुझे तो पेट भरना है, अभी तो मेरे पास अभी और लड़कियां हैं, शादी भी करना है, सबकी शादी भी करना है, मैं कहाँ बैठूंगी अभी, मुझे तो करना है अपना काम।
अच्छा, कितने बच्चों की शादी की अभी?
अभी चार बेटियों की कर दिया है, अब दो बेटियां बची हैं, एक भाई की भी बेटी, तीन बेटियां बची हैं भैया।
अच्छा, तीन बेटियां, मतलब भाई की बेटी को भी आप ही पालती हैं।
मैं ही पार करूँगी भैया उसको भी, शादी उसकी मैं ही करूँगी।
गर्व होता है लेकिन लड़की इंडियन टीम के लिए खेल रही है।
अरे भैया पूछो नहीं, फ़ख्र से सीना चौड़ा है। जो मुझसे बोलते नहीं थे आज वो मुझे सलाम करते हैं, इतना फ़ख्र है उस पर मुझे बहुत नाज है भैया।
अच्छा, लड़की है जैसे आपकी, तो परिवार में होता है कि लड़की को क्यों खिलवा रहे हैं या कोई भी गेम हो क्यों, तो ऐसा कभी किसी ने परिवार में कुछ
कहते हैं भैया, बहुत से लोग ने कहा कि ये अपनी लड़की को अच्छा नहीं कर रही है, बाहर भेज रही है, छोटे छोटे कपड़े पहनती है, लड़कों के साथ आती जाती है। लेकिन मैंने कहा नहीं, अब कर रही है करने दो, छोड़ दिया मैंने।
छोड़ दिया और आज लड़की इंडिया।
कामयाब हो गई, अल्लाह का शुक्र है, उस परवरदिगार का जितना शुक्र करे उतना ही कम है भैया।
कहा जाता है कि बच्चों की कामयाबी के पीछे माँ बाप का बहुत बड़ा हाथ होता है, आप लोगों ने भी बहुत मेहनत करी,
मेहनत तो भैया हम तो कर ही रहे शुरू से आज तक का कर रहे हैं मेहनत भैया, बहुत मेहनत करा शुरू से। उन लोग छोटी छोटी थी तब से मेहनत कर रहे हैं कि हमारी बेटियां अच्छी रहें, कहीं रहें अच्छी रहें।
अब लेकिन गर्व होता है।
अब तो बहुत बड़ा दिल है भैया, कोई माने या ना माने ये मेरा खुदा जानता है। उसके लिए तो बहुत मुरादें मांगते हैं, कोई ऐसी मज़ार नहीं होती है वहाँ तक का जाते हैं हम।
तो ये माता जी है, उनकी आंखों में आंसू आ गया हमसे बात करते हुए। एक चीज़ और जानना चाहेंगे माता जी, कब शादी आदि करेंगी मुमताज़ की?
अभी तो मैं नहीं कह सकती भाई, वो तो अपनी मर्जी की है ना, अब वो वो करेगी तो ठीक है भाई।
मुमताज के पिता हाफिज पहले साइकिल रिक्शा चलाते थे, लेकिन उम्र ज्यादा होने के कारण वे ये नहीं कर पाते। ऐसे में कैसर जहां को ही अपने परिवार की रोजी रोटी के लिए सब्जी का ठेला लगाना होता है। इस सब्जी की दुकान से इतना ही पैसा आता है कि बस घर का रोजाना का खर्च और छह बच्चियों की स्कूल की फीस भरी जा सके। ऐसे में मुमताज के लिए hockey किट खरीद पाना मां कैसर जहां के लिए नामुमकिन है। लेकिन वो कहावत है ना कि किसी चीज को शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात उसे तुझसे मिलाने में लग जाती है। तो ऐसा ही कुछ मुमताज के साथ होता आया। उसके लिए hockey किट की व्यवस्था उसके कोच ही करते थे।
जाना चाहेंगे, क्या नाम है आपका?
हफीज़ खान।
हफीज़। हफीज़ जी, कितनी मेहनत लगी लड़की को यहाँ पहुँचाने में?
यहाँ बहुत मेहनत लगी है। रिक्शे पे लेके जाते थे, उसे पहुँचाने छोड़ने जाते थे स्टेडियम, वहाँ से लेके आते थे। यहाँ स्कूल में पढ़ती थी, सरकारी स्कूल में, यही तोपखाना बाज़ार में, उसी में उसको ले फिर छूटती थी तो फिर उसको लेके दो बजे लेके जाते थे उसको, फिर चार पाँच बजे आती थी रात को, उसको लेने जाते थे।
आप रिक्शा चलाते थे?
जी हाँ, रिक्शा भी हमने चलाया बहुत दिन।
तो कैसे मैनेज करते थे ये सब बड़ी बात?
ये ये जो है सवेरे निकल जाते थे तो शाम को अपने घर आते थे, बच्चों बच्चों को लेके छोड़ के चले जाते थे।
मतलब
जब आते थे रिक्शा चला के।
रिक्शा चला के ही घर
पाला पोसा बच्चों को।
अच्छा, कितनी दिक्कतें हुई?
जी। बहुत दिक्कतें हुई हैं, काफ़ी दिक्कतें हुई हैं। जब जाके हमारे के साले ने हमको यहाँ ला के रखा कि अब तो साथ समय ख़त्म हो गया, आप सब्जी का ठेला लगाओ अपना। जब उसी से जो है बच्चों को परवरिश दिया, सब कुछ दिया, रिक्शा चला के सब।
अब लड़की indian hockey team में है, कैसा महसूस होता है?
जी। बहुत अच्छा लगा, देश के लिए खेल रही है सब, पूरे देश के लिए खेल रही है, बहुत अच्छा लगा, गर्व की बात है।
हफीज़ जी, अब क्या करते हैं, कैसे परिवार चलाते हैं?
अब सब्जी ठेले से सब चलाते हैं घर के लिए। सब सुबह चले आते हैं मंडी, मंडी से आके फिर दुकान में सब्जी उब्जी लगा के बैठे रहते हैं। हम ही दो जने बैठते हैं जाके घर में, हमारे क्या हो रही है।
गवर्नमेंट की तरफ से कोई मदद कभी?
कोई मदद नहीं है गवर्नमेंट की तरफ से।
मुमताज की hockey में दिलचस्पी की कहानी भी कुछ अलग ही है। साल 2013 में मुमताज अपनी स्कूल एथलेटिक्स टीम के साथ एक प्रतियोगिता के लिए आगरा गई थी। यहां मुमताज टॉप पर रही थी। इसके बाद एक स्थानीय कोच ने मुमताज को hockey खेलने का सुझाव दिया। बस यहां से मुमताज ने hockey खेलना शुरू किया और धीरे-धीरे सफलता के कदम चढ़ती गईं।
क्या नाम है आपका?
फराह।
हाँ, फराह, ये जानना चाहेंगे कितना अच्छा लगता है?
बहुत अच्छा लगता है, बहुत गर्व महसूस होता है कि मेरी बहन इंडिया के लिए खेल रही है और अब तो बहुत खुश होते हैं उसको देख के, जब भी देखते हैं तो खुशी का ठिकाना नहीं रहता है कि उसके लिए हम क्या ऐसा कर दें, क्योंकि ऐसा बहुत कम होता है कि इतने छोटे परिवार से, गरीब घर से एक बच्चा निकलता है, तो सोचिए कितनी खुशी की बात होगी। हम कभी ख्वाब में भी नहीं सोच सकते हैं कि हमारा बच्चा इस लेवल तक जाएगा, हमने कभी नहीं सोचा। मेरी मम्मी तो बहुत मारती थी उसको, बहुत खेलेगी नहीं, मुझे कितनी बातें सुनाती थी। हम कहते थे मम्मी खेल लेने दो, हो सकता है कुछ कर जाए अपने लिए, जो हम लोग रहे हैं गरीबी में, अगर हो सकता है अल्लाह ने सुन लिया तो अपने लिए ही कुछ कर ले, ज़रूरी नहीं है कि हम पर ही हो, वो अपने लिए करेगी तो कुछ बहुत बड़ी बात होगी। आज उसने अपने लिए नहीं पूरे देश के लिए किया।
माँ बाप का कितना बड़ा हाथ है, क्योंकि देखिए माँ बाप सब्जी का ठेला लगाती थी माँ बाप की और पिताजी ई रिक्शा चलाते थे, तो
हैंडल वाला रिक्शा
रिक्शा चलाते थे, तो मतलब एक बड़ी बात है कि ऐसे समय में उन्होंने लड़की को बढ़ावा दिया और लड़की आज यहाँ पे खेली, तो माँ बाप का कितना बड़ा हाथ है।
माँ बाप ने तो बहुत मेहनत करते हैं मेरे मम्मी पापा, मैं उनके लिए मेरे पास शब्द नहीं है कि बहुत दुनिया के बेस्ट माँ बाप हैं और बहुत सीधे हैं, कभी ना किसी से लड़ना ना कभी झगड़ना। मेरे माँ बाप सिर्फ दुकान घर, दुकान घर, और घर में जो बच्चे हैं उनके लिए तो मैं हूँ ही, मेरे भाई बहनों के लिए। मेरे मम्मी पापा ने हम लोगों को कभी कोई चीज़ की कमी नहीं होने दी। अपनी गरीबी में भी जो रहा उनके पास, चटनी रोटी दिया, खाने को अच्छे से अच्छा दिया, पहनने को भी अच्छे से अच्छा ही दिया है। अभी तक किसी का अल्लाह ने मोहताज नहीं रखा है और बहुत मेहनत से हम लोगों को पाला है।
और भी बहनें हैं क्या, उनको भी किसी गेम में आगे जाने के लिए?
अभी तो छोटी वाली बहन खेलती थी, उस फिर वो गई नहीं घर में, अब कोई बचा नहीं। चार बहनें की शादी हो गई, अब दो बची हैं, एक मुमताज़ तो बाहर ही है भाई, अब छोटे बस तीन घर में बचे हैं।
कहाँ है अभी मुमताज़?
मुमताज़ बेंगलोर में है अभी इस समय जी, सीनियर कैंप में।
बेंगलोर में। अच्छा, सीनियर कैंप में है। बात बात होती रहती है?
जी जी हाँ, डेली बात होती है।
आपसे कभी मुमताज़ ने नहीं कहा कि माँ बाप को सब्जी का ठेला वेला मत लगाने दो?
कहती है अब भी, अब पापा की भी उम्र हो रही है, अब रहन दो, बंद कर दो ठेला। तो फिर कहते हैं मम्मी की अब बिटिया अगर हम ठेला बंद कर देंगे तो कैसे चलेगा, अभी चलने दो जब तक कि मेरी बेटियां पार नहीं होती हैं, उसके बाद अल्लाह मालिक है, हम बूढ़े हो जाएंगे, घर में बैठेंगे दोनों।
अच्छा, जब मुमताज़ सेलेक्ट नहीं हुई थी, शुरुआती का टाइम था, तो कितनी मुश्किलें हुई?
जी।
क्योंकि देखिए माँ बाप भी डांटते थे मत खेलो, उसके बाद भी माँ बाप पूरा भी करते थे सारी चीज़ें। उस दौर की बात करें तो कितनी मुश्किलें होती थी?
बहुत मुश्किल है, ये लोग तो मारते थे उसको। मेरी शादी थी उस समय, उसने चुप्पे से केडी सिंह का ट्रायल दिया, कहा कि मम्मी मैं जा रही हूँ थोड़ा दावत देने दोस्त के यहाँ, और चुपचाप जाके वो ट्रायल दिया। नीलम मैडम ने उसको दिला दिया, पता भी नहीं चला कब उसने ट्रायल दे दिया। फिर जब मेरी शादी का एक महीना हुआ तो कह रही अप्पी मेरा केडी सिंह में सिलेक्शन हो गया है, एडमिशन मेरा नाम आ रहा है, अप्पी चलो एडमिशन करा दो। अब ये राज़ी नहीं, फिर मनाया जैसे तैसे, फिर इनको मम्मी को लेके गए हम, मम्मी पापा सब लोग गए वहाँ, एडमिशन कराया उसका केडी सिंह में।
तो कभी कदार तो देखिए खेल रही थी मुमताज़, तो कभी कदार ऐसी दिक्कतें तो हुई होंगी कि जैसे जूता हो लेना हो या hockey लेना हो, तो इन सब चीज़ों को लेकर कभी दिक्कतें तो हुई होंगी?
जी, बहुत दिक्कतें हुई, लेकिन मिलजुल के किया गया।
सब हो गया।
जी।
मुमताज़ भी बैठती थी यहाँ सब्जी की दुकान।
जी, मुमताज़ भी मम्मी के साथ लगी रहती थी। मम्मी के साथ सब्जी लगाना, बेचना, सब पूरा। अभी अभी भी कभी कभी चली जाती है दुकान।
अच्छा, मतलब अभी indian hockey team में खेल आती है यहाँ तो जाती है, दुकान चली जाती है,
हाँ है, मगर हाँ दुकान चली जाती है मम्मी के पास। हाँ, दुकान चली जाती है वो। वो शर्माती नहीं है।
शर्माती नहीं।
नहीं, कभी नहीं शर्माती कि हम ऐसे हैं या वो है, कुछ भी नहीं। अभी भी देखिए, जबकि उसका रहन सहन हमसे बहुत अलग है, देखा जाए तो कुछ नहीं है, ये इतना भी नहीं है यहाँ का, कैसे मैनेज करती है। लेकिन वो जैसे पहले रहती थी वैसे आज भी रहती। दिक्कतें बहुत होती हैं, बीमार हो जाती है कभी कभी, नहीं संग से होता है ना तो होता है, एलर्जी हो गई या कुछ हो गया छोटी मोटी, लेकिन फिर भी वो मैनेज करके बराबर कर लेती है अपना बैलेंस और आराम से रहती है। कोई दिक्कत नहीं, कभी उफ नहीं करती है कि हमें ये नहीं करना है, वो नहीं खाना है या ये नहीं, जो दे दो सुकून से खा लेती है, कोई उसके ज़्यादा वो नहीं है।
तमाम लोगों से मुमताज़ की मुलाकात हुई, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की बात करें चाहे देश के PM Modi की बात करें, तमाम लोगों से मिला, लोग मिलने के लिए सोचते हैं, तो कैसा लगा आपको?
जी। बहुत अच्छा लगा हमको भी मिलके। हम हम खुद भी गए थे योगी जी से मिलने, उनसे मुलाकात करी, उन्होंने मुमताज़ से बात करी, फ़ोटो खिंचाई, फिर हम लोग वापस आ गए अपने घर।
आप खुद भी गई? अच्छा, गवर्नमेंट की तरफ से कभी कोई मदद हुई?
अभी तो कुछ नहीं, मोदी जी से बस मुमताज़ की मुलाकात हुई थी तो उन्होंने उसे सम्मानित किया था, कैश अवार्ड भी दिया था उसे कुछ।
अच्छा, जिस घर में अभी आप लोग रह रही हैं, कहा जा रहा है कि इसमें टॉयलेट नहीं है, छोटा सा घर है, तो कभी क्या किसी की इस पर नज़र नहीं पड़ी या
अभी तक तो नहीं भाई, जिस तरह है उसी तरीके, जैसे हमारे कल थे वैसे ही हमारे आज हैं, लेकिन पहले से कुछ हालात बेहतर हैं, अल्लाह की तरफ से, अल्लाह का शुक्र है।
मुमताज़ की तरफ से भी हेल्प हो जाती है?
जी जी, अब तीन चार महीने से बहुत बेहतर हो गया है, पहले से बहुत अच्छा है।
अभी हाल ही में टूर्नामेंट हुआ था, उसमें मुमताज़ ने कई गोल किए थे, तो उस उस समय कैसा मैं हाँ, वर्ल्ड कप में।
जी। वर्ल्ड कप। जी, बहुत अच्छा, वो तो बहुत ही अच्छा हुआ। और टीम हारने के बाद भी उसने इतना अच्छा किया है, लोग जीत के वो मुकाम हासिल नहीं कर पाते हैं जो उसने हार के किया है।
अच्छा, मुख्यमंत्री से मिलवाने वाला आपको कौन था?
री, रीता बहुगुणा जोशी जी, और यहाँ पे हमारे गुड्डे भाई रहते हैं, उन्होंने ही रीता बहुगुणा जोशी से मिलवाया, फिर उनने उनसे मुलाकात करवाई हमारी।
अच्छा, रीता जी ने कभी कोई मदद की?
उनसे भी अभी कुछ नहीं, वो उन्होंने कहा कि करेंगे बेटा, आवास के लिए करेंगे, मगर अभी तक कुछ नहीं।
क्या चाहती हैं हम गवर्नमेंट से?
अब मैं क्या कहूँ, <laughs> क्या कह सकती, बस जो भी कर दे मुमताज़ के ही लिए कर दें, बहुत है।
किसी तरह की कोई मदद?
बस घर ही हमारा बदल जाए और कुछ तो नहीं चाहिए, बस सब तो चल रहा है, ज़िंदगी रुकती नहीं है, वो हमेशा आगे बढ़ती है।
अच्छा, बचपन में जब आप लोग थी छोटी छोटी तो कभी क्या ऐसा सोचा था कि मेरी बहन Indian hockey team में खेलेगी, या कभी इस तरह की कोई बात होती थी?
मैंने कभी ऐसा सोचा तो नहीं था, लेकिन मेरा एक मेरी एक अंदर से छवि बनी हुई थी कि हमने जो नहीं किया है वो मेरे भाई बहन करें और वो आगे बढ़ें जिस हद तक हम नहीं जा पाए हैं। मैं ज़्यादा नहीं पढ़ी हूँ, मगर मैं सोचती हूँ मेरे भाई बहन अच्छे हों, ग्रेजुएट हों, पढ़े लिखे हों, बस आगे बढ़ें, जॉब वॉब करें। और अल्लाह का शुक्र है जो सोचा उसमें कुछ हद तक कामयाबी भी मिली है।
मुमताज़ ने पढ़ाई वढ़ाई सारी यहीं पे करी?
हाँ, मुमताज़ ने इंटर तक यहीं किया है, अब तो ग्वालियर से पढ़ रही है आगे।
पढ़ाई में कैसी थी?
पढ़ाई में भी अच्छी थी भाई, खेल में भी अच्छी, वो हर चीज़ में परफेक्ट है। हर चीज़ का बैलेंस बनाना उसको बहुत अच्छे से आता है, खेल भी, पढ़ाई भी और घर की साफ़ सफाई, काम भी सब करती थी डांट डांट खा के।
अब कब आना होगा मुमताज़ का?
अब अभी तो कुछ कह नहीं सकते हैं, कैंप वैम्प ख़त्म हो तब आए हो सकते।
अभी क्या बेंगलोर में कोई टूर्नामेंट चल रहा
अभी बेंगलोर में है। अभी नहीं, अभी कैंप चल रहा है, सीनियर कैंप।
है? तो ये मुमताज़ का परिवार था। मुमताज़ Indian hockey team के लिए खेल रही हैं। कहीं ना कहीं देखिए मुमताज़ के परिवार की गवर्नमेंट की तरफ से कोई मदद नहीं हुई है। हालांकि मुमताज़ खुद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और साथ साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी, योगी आदित्यनाथ से उनकी मुलाकात भी हुई थी, तमाम तरह के आश्वासन भी दिए गए थे, पर अभी तक कोई मदद नहीं हो पाई। और देखिए इनके परिवार में जो माँ से बात करी, माँ बात करते वक्त रो पड़ी, तो कहीं ना कहीं देखिए ये खुश, खुश है, खुशी के आंसू है कहा जाता है इसे, क्योंकि इनकी बहन ने जिस तरह से हमको बताया कि माँ नाजुक दिल की है और जब ये सब बातें होती हैं तो वो रो पड़ती हैं। तो देखिए तमाम चीज़ों को लेकर हमने मुमताज़ के परिवार से बात करी। अब कहीं ना कहीं सरकार को भी मुमताज़ के परिवार की मदद करनी चाहिए। वीडियो जर्नलिस्ट नंदन के साथ मैं अबू तलहा, aaj ki khabar, Lucknow.
तो ये थी मुमताज़ की कहानी। हालांकि मुमताज़ की देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात हुई, पर आज भी मुमताज़ का परिवार एक ही कमरे में रहने पर मजबूर है। तमाम राजनीतिक लोगों ने मुमताज़ के परिवार की मदद की बातें तो की, पर सारी बातें धरी की धरी रह गईं।
देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए Subscribe करें aaj ki khabar और पल पल की अपडेट के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है aaj ki khabar. खबर जहां हम वहां।